Hello everyone and welcome to Tableau Hindi. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे एक इंपॉर्टेंट फिल्टर के बारे में जिसका नाम है data source filter. तो हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि कैसे हम हायरार्की बनाते हैं, ग्रुप बनाते हैं, बहुत सारी चीजें देखी हमने। पर ये क्या करता है, ये सारे डेटा पॉइंट्स को लेके आपके लिए विजुअलाइजेशन क्रिएट करता है। जैसे कि मैं अगर कुछ भी यहाँ से लूँ, मैं सेगमेंट लेता हूँ और मैं प्रॉफिट लेता हूँ, तो ये क्या कर रही है, ये आपके सारे रोज को लेकर के आपको ये डेटा आपको विजुअलाइजेशन में बता रही है। पर लेट से मुझे कुछ इसमें पूरा डेटा पॉइंट नहीं चाहिए, सारे रोज नहीं चाहिए, मुझे कुछ एक रो का रो का पार्ट चाहिए जो मुझे देखना है, तो मैं क्या करूंगा? तो ऐसे केसेस के लिए आप यूज करते हो data source filter. Data source filter का बेसिक काम ये है कि आपको डेटा लोड आपने किया, आपने फिल्टर लगा दिया, अब वो आपने फिल्टर लगा दिया, अब आप चाहे कितनी भी शीट्स बना लो, कितनी भी स्टोरीज बना लो, डैशबोर्ड्स बना लो, आपका अगर डेटा सोर्स में फिल्टर लगा हुआ है तो आपके हर एक शीट्स में, हर एक डैशबोर्ड में और हर एक स्टोरीज में उसका इफेक्ट रिफ्लेक्ट होगा। ये मोस्टली हम लोग तब करते हैं जनरली जब आपके पास बहुत सारा डेटा है और आपका डैशबोर्ड या आपका जो परफॉर्मेंस है आपके विजुअलाइजेशन का वो थोड़ा सा स्लो है, आपको परफॉर्मेंस को ऑप्टिमाइज करना है, फास्ट करना है, तो उस केस में हम क्या करते हैं, हम पहले एक फिल्टर लगा देते हैं कि मेरे को इतने, मुझे ये कॉलम्स ही चाहिए, या आपके हिसाब से आपके कंडीशन, आपके यूज केस को लेके आप कोई भी फिल्टर आप पहले ही लगा दो, जो आप, जिससे क्या होगा कि आपके डेटा का एक स्मॉल सबसेट आपके विजुअलाइजेशन पेन में दिखेगा। तो परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइजेशन के लिए भी इसका बेसिक यूज है। तो इसको हम लोग देखेंगे, एक यूज केस भी देखेंगे इसका। तो डेटा सोर्स कैसे हम लोग यहाँ पे डेटा सोर्स कैसे अप्लाई करते हैं data source filter. तो जैसे मैंने super store, sample super store यहाँ पे लोड किया। लोड करने के बाद मैंने सपोज एक विजुअलाइजेशन बनाई, मुझे पता चला नहीं यार मुझे एक data source filter लगाना है क्योंकि मैं चाहता हूँ कि एक फिल्टर से सारी शीट्स और सारे स्टोरी, सारे डैशबोर्ड सब इफेक्ट हो जाए। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लेफ्ट हैंड कॉर्नर पे लोअर लेफ्ट हैंड कॉर्नर पे डेटा सोर्स का बटन आ रहा है, आप इसको क्लिक करोगे, आपके पास डेटा सोर्स आ जाएगा। मतलब इस शीट वन से पहले आपका डेटा सोर्स पे आपको जाना है। राइट हैंड साइड पे, टॉप राइट पे आप देखोगे फिल्टर्स है, यहाँ पे एक हाईलाइटेड आ रहा है ऐड, आपको बस ये ऐड करना है। ये ऐड हो, आप यहाँ से आप data source filter आप ऐड कर सकते हो। यहाँ पे जैसे आपने ऐड क्लिक किया, आपके पास सारे फी मेजर्स और डायमेंशन सब आ गए। आप पे आपको अगर मेजर में फिल्टर लगाना है कि मुझे सेल्स देखना है, कुछ जो प्रोडक्ट्स का सेल एक लाख से ऊपर हुआ है वही का दिखाओ। आपको प्रॉफिट पे देखना है कि जिसका प्रॉफिट टेन परसेंट से ज़्यादा, आप वो भी कर सकते हो। और मेजर्स में भी आप यूज़ कर सकते हो इसको। सपोज मुझे पता है कि ये जो सैंपल सुपर स्टोर है ये 2016, 2017, 2018, 2019 ये ईयर्स पे है। 2017 टू 2020 ये ईयर है। मुझे सब ईयर्स का डेटा नहीं चाहिए, मुझे लास्ट दो ईयर का डेटा चाहिए। मैं सब रोज को लेके क्या करूँगा, मुझे मुझे अपना परफॉर्मेंस भी प्रॉपर रखना है और मुझे बहुत रेलेवेंट डेटा चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, मैं सिंपल ऑर्डर डेट पे क्लिक करूँगा, ओके करूँगा। ओके करने के बाद आपके पास कई सारे ऑप्शंस ऑप्शंस आ जाएंगे। रेंज ऑफ डेट्स जैसे है, अगर आपको कोई पर्टिकुलर डेट को सिलेक्ट करना है तो आप यहाँ पे करोगे रेंज ऑफ डेट। आपको देखो थ्री वन ट्वेंटी सेवनटीन से थर्टी ट्वेल्व ट्वेंटी ट्वेंटी का डेटा, ये फुल रेंज है। आपको अगर आपको ये यहाँ पे आपके पास ड्रैगिंग के लिए ऑप्शन है, आप इसको ड्रैग कर सकते हो डायरेक्टली, मैनुअली आप कुछ लिख सकते हो आपके ऊपर। आप स्टार्टिंग डेट एंडिंग डेट ये भी दे सकते हो, आप पे है। तो इस टाइप से हम यूज कर सकते हैं। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, मैं ऑर्डर डेट सिलेक्ट करके ओके करूंगा। ओके करने के बाद मुझे रेंज ऑफ डेट नहीं चाहिए, मुझे एक पर्टिकुलर ईयर चाहिए। आप क्वार्टर सब कुछ सिलेक्ट कर सकते हो, क्वार्टर मंथ आपको पर्टिकुलर मंथ चाहिए या पर्टिकुलर एक डेट चाहिए, इंडिविजुअल डेट से आपके पास काफ़ी सारे बड़े सारे ऑप्शंस हैं आपके पास। मुझे ईयर्स पे इंटरेस्ट है, मैं ईयर्स पे जाके नेक्स्ट क्लिक करूंगा। मुझे पता लगेगा twenty seventeen, eighteen, nineteen, twenty, चार साल का डेटा है मेरे पास। मुझे नहीं चाहिए चार साल का डेटा, मुझे लास्ट दो साल का डेटा चाहिए। तो मैं ट्वेंटी ट्वेंटी, ट्वेंटी नाइनटीन ये दोनों पे क्लिक करूंगा बस। उसके बाद मेरा ऑप्शन मैं सिलेक्ट करके एक्सक्लूड भी कर सकता हूँ फिल्टर। मैं चाहूँ, अगर मुझे ये चाहिए कि मुझे सेवनटीन एटीन का ही डेटा चाहिए, इसको सिलेक्ट करके मैं एक्सक्लूड कर दूंगा, या फिर आप इसको आप ऐसे ही रहने दो और आप जो है कि आप सिर्फ ट्वेंटी नाइनटीन ट्वेंटी ट्वेंटी सिलेक्ट कर लो। जैसे मैंने इसको ओके किया, अब हमारा यहाँ पे ओके हो गया है। और अब आप जो ये शीट वन पे आप जाओगे तो ये पूरा चेंज हो गया है। अब जो भी आपको दिखेगा, आप चाहे सम ऑफ प्रॉफिट डालो, चाहे आप सेल्स डालो, क्वांटिटी डालो, सब की सब अब सिर्फ आपको दो साल की वैल्यूज ही दिखाएगी।
बेसिक है, सिंपल है, बट काफ़ी यूजफुल होता है परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइजेशन के लिए। और आपको बहुत समझ में भी आता है कि हाँ भाई मुझे, मैंने एक data source filter लगा रखा है, मुझे इतनी ही ज़रूरत है डेटा की, मैं इतना ही काम करूँगा। सिंपल। अगर आपको इसको एडिट करना है, आप यहाँ से भी कर सकते हो। यह आपका ऑर्डर है, ये आपका व्यू डेटा है। यहाँ पे ऑर्डर में जाओगे, राइट क्लिक करोगे तो आपको एडिट डेटा सोर्स भी आ जाएगा, या आप फिर से डेटा सोर्स में जा करके भी कर सकते हो। आप डेटा सोर्स में जाओगे, फिल्टर्स में आपको वन दिखेगा क्योंकि आपने एक फिल्टर लगाया है। आपको एडिट करना है, आप एडिट करो। एडिट करने के बाद आप इसको सिलेक्ट करो, ये फिल्टर आपने लगाया है, आपको ऐड करना है, इसमें कुछ एडिट करना है इस फिल्टर को या रिमूव करना है। मुझे रिमूव करना है क्योंकि मैं बस आपको एक एजुकेशनल पर्पस के लिए बस बता रहा हूँ, तो मैंने यहाँ रिमूव कर दिया और बस मेरा data source filter रिमूव हो गया। तो मेन आपको इससे ये समझ में आना चाहिए कि data source filter नाम की चीज़ होती है जिसको आप यूज़ करोगे तो आपके सारे विजुअल, मतलब आपको कोई एडेड एक्स्ट्रा फिल्टर फिर लगानी नहीं है। आप कौन सा भी आप शीट्स, कौन सा भी आप डैशबोर्ड बनाओ, आपका जब data source filter लगा हुआ है तो सबसे पहले इसको प्रेफरेंस मिलेगा, इसका ही डिटेल्स आपको हर जगह दिखेगा और आपको लगाना आना चाहिए, रिमूव करना आना चाहिए। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर ये अच्छी लगी तो please like, share and subscribe to our channel. Thank you.